लैपड एक ऐसा सिकारी है जो किसी जानवर को अपना निसाना बना ले तो उस जानवर का बचना नामुम्किन हो जाता है मगर ये छोटी ची दिखने वारी गिलहरी की फूरती के आगे इस लैपड की फूरती भी कोई काम नहीं आती और इसका अंदाजा इसी वीडियो को देखकर लगाया जा सकता है कि किस तरीके से वो लैपड एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर उस गिलहरी को पकड़ने के लिए बिल्कुल तयार बैठा है मगर वो गिलहरी इतनी ज़्यादा फूरतीली होती है कि उस लैपड के इतना पीछा करने के बावजुद भी वो गिलहरी उस लैपड के हाथ में नहीं आ पाती है तब ही कहा गया है कि नेचर ने हर जानवर को सर्भाइबल के लिए एक खास गूर्ण दिया होता है जैसा कि इसी गिलहरी को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये गिलहरी इतनी ज़्यादा फूरतीली होती है कि लैपड की फूरती भी इनके आगे कुछ नहीं रहती है आप जरा आप सभी लोग खुद ही देखिए कि वैसे तो लैपड पेड़ पर चड़ने के लिए बहुत ज़्यादा माहिर सिकारी माने गया है मगर इन गिलहरी के आगे वो चालाक सिकारी भी ऐसे बेवकूफ बनता है जैसे वो खतरनाक सिकारी नहीं कोई छोटा मोटा सिकारी हो और जैसा कि इसी लैपड को देख कर समझ आ रहा है उस गिलहरी के उस पेड़ से भाग जाने पर इतना ज़्यादा कन्फियूज हो गया है कि उस गिलहरी को ढूंड ही नहीं पा रहा है इस लेपड की ऐसी हरकत को देख कर तो किसी को भी हसी आ जाए और जिस तरीके जी ये लेपड बार बार जाकर उस गिलहरी को पकड़ने की कोशिस में लगा हुआ है भले ही वो छोटी सी दिखने वाली गिलहरी उस लेपड की हाथ में नहीं आ रही है मगर फिर भी वो लपर अपनी तरफ से पूरी कोशिस कर रहा है कि वो उस गिलहरी का सिकार कर सके मगर गिलहरी इतनी ज़्यादा फूर्तिली जानबर होती है कि बड़े से बड़ा जानबर भी उसका सिकार करने से ज़ाए